प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे जी जो रिलेटेड है trigonometric ratios of an angle of 45 degree, जो कि एक एक्यूट एंगल है, यानी एक ऐसा एंगल है जो कि 90 डिग्री से लेस है। ठीक है, हमने फाइंड करनी है value 2 times of the product of secant 45 degree और साइन 45 डिग्री प्लस कॉसाइन जैसे cos 45 degree into tangent 45 degree into cosecant 45 degree. ये वैल्यूज हमने इसमें इंसर्ट करके एक ओवरऑल देखना है कि हमारा क्या आंसर आता है इस पर्टिकुलर थीटा की वैल्यू यानी 45 डिग्री पे। ठीक है, तो देखिए हम ये बात जानते हैं कि जो साइन 45 डिग्री है, ठीक है, और जो कोसाइन 45 डिग्री है, इन दोनों की वैल्यू इक्वल होती है। ये कंसेप्ट लेक्चर में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। और ये इक्वल होती है 1 ओवर स्क्वायर रूट ऑफ 2 के। ठीक है, जबकि साइन का रेसिप्रोकल कोसीकेंट है, कोसीकेंट 45 डिग्री, और कॉस का जो रेसिप्रोकल फंक्शन है वो सीकेंट है, सीकेंट 45 डिग्री। इनकी वैल्यू इस नंबर का रेसिप्रोकल होगी, यानी अंडर रूट टू न्यूमरेटर में आ जाएगा और 1 डिनोमिनेटर में, तो अंडर रूट टू इसका आंसर आएगा। जबकि टेंजेंट 45 डिग्री और कोटेंजेंट जो कि टेंजेंट फंक्शन का रेसिप्रोकल फंक्शन है, इन दोनों की वैल्यू होती है 1 45 डिग्री पे। ठीक है जी, तो ये वैल्यूज आपको मैंने एक दफ़ा दोबारा रिवाइज करवा दी हैं यहाँ पे। ठीक है, अब हम इनको इस्तेमाल करेंगे इस प्रॉब्लम में। देखें यहाँ पे 2 लिखा हुआ एक कोफिशिएंट है, ठीक है, किसका कोफिशिएंट है जी, सीकेंट 45 डिग्री और साइन 45 डिग्री के प्रोडक्ट का। तो सीकेंट 45 की वैल्यू भी मैंने बताई कि स्क्वायर रूट टू है, जबकि साइन 45 की वैल्यू 1 ओवर स्क्वायर रूट टू है। ठीक है जी, ये आ जाएगी वैल्यूज। जबकि प्लस कोसाइन 45 की वैल्यू यहाँ पर हम दर्ज करेंगे 1 ओवर स्क्वायर रूट टू, टेंजेंट 45 की वैल्यू 1 है, और जो हमारे पास कोसीकेंट 45 डिग्री है इसकी वैल्यू है स्क्वायर रूट टू। तो ये वैल्यूज हम यहाँ पर दर्ज कर देंगे। ठीक है, अब इसे हम सिंप्लीफाई करते हैं कि देखते हैं हमारा क्या जवाब आता है। चलिए देखें, अब देखें इसमें जो 2 है इसका multiplicative inverse 1 over square root two है, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, जबकि इस स्क्वायर रूट टू से ये स्क्वायर रूट टू मल्टीप्लाई होने के बाद कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये एक दूसरे के मल्टीप्लीकेटिव इनवर्सेस है। तो यहाँ पर हमारे पास मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी 1 आ जाएगी, दोनों इनवर्सेस मल्टीप्लाई होके।
इसी तरह यहाँ भी दोनों इनवर्सेस मल्टीप्लाई होकर मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी वन, जो कि वन से मल्टीप्लाई होने के बाद वन ही जवाब देगी। तो यहाँ पर टू आ जाएगा आंसर, जबकि यहाँ पे वन। तो हमारा ओवरऑल जो आंसर बनेगा वो थ्री बन जाएगा।